दोस्तों OnePlus अपना एक और नीवा स्मार्टफोन OnePlus Nord CE4 Lite 5G को इंडियान मार्केट में लौँच करने के लिए तयार है इसका इंडिया लौँच डेट ओफिसियली कनफर्म हो गया है इस वीडियो में इस फोन के कनफर्म डिटेल्स के साथ आपको बताएंगे कि ये फोन इंडियान मार्केट में किस डेट पे लौँच होने वाला है और ये फोन जब इंडियान मार्केट में लौँच होगा तो इसका प्राइस कितना रहेगा और सारे डिसकाउंट के बाद ये फोन आपको कितने में मिल सकता है तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं और बात करते हैं पूरे डिटेल्स में OnePlus Nord CE 4 Lite 5G वारे में सबसे पहले इस फोन के लुक का बात करें तो इस फोन का बैक लुक कुछ इस तरीके का होगा जिसा क्या को दिख रहा होगा फोन बैक साइट से दिखने में बढ़िया होगा इस फोन के बैक साइट पर प्लास्टिक का बैक रहेगा इसमें दो केमरा का सेटेप रहेगा और एक LED फ्लेस मिलेगा फोन का फ्रेम प्लास्टिक काई होगा और फोन इन हैंड फिल में बढ़िया होगा जब आप फोन को हाथ भिलेंगे तो आपको अच्छा फिल देने वाला है वहीं फोन फ्रन्ट साइट से फ्ले डिस्प्ले के साथ आएगा जो की सेंटर पंचोल बला होगा जहां साइड का बेल्स और चीन ठीक ठाक रहेगा फोन फ्रन्ट साइट से भी अच्छा होगा लेकिन ये फोन दिखने में बैक साइट से ज़्यादा अच्छा होगा खास करके camera का setup बहुत बढ़िया दिया गया है cool मिला करके देखिएगा तो phone look में अच्छा phone होगा वहीं इस phone के weight और thickness का बात करें तो इस phone का thickness 8.1 mm रहेगा और इसका weight 191 grams होगा वहीं इस phone के display का बात करें तो इसमें 6.6 inch का full HD plus OLED display मिलेगा जो की center पंचोर वरा फ्ले display होगा इसमें under display fingerprint sensor भी रहेगा इसमें 1206 का refresh rate भी रहेगा इसमें peak brightness 1200 nits तक का रहने वाला है और इसका HBM mode 1200 nits तक का रहने वाला है phone display wise अच्छा होगा जब आप phone को चलाएंगे तो phone चलाएंगे आपको बढ़िया लगेगा नॉर्माल यूज में based होगा जब आप scrolling करेंगे, browsing करेंगे एप open close करेंगे ये समय बहुत अच्छा होगा डिस्प्ले का touch sensitivity भी बढ़िया रहेगा और वीडियो वियो अक्स्प्रियंस में तो खैर based होगा जब आप इसमें कोई भी high quality का वीडियो प्ले करेंगे या कोई high resolution का movie देखेंगे या कोई high resolution का song प्ले करेंगे तो आपको वियो अक्स्प्रियंस बहुत अच्छा मिलेगा विडियो वियो अक्स्प्रियंस में phone top class का होगा ओई इस phone के camera का बात करें और जब आप इस phone के camera से कोई photo की लिक करेंगे विडियो recording करेंगे कोई भी condition में तो phone अच्छा quality निकाल के देगा detailing को अच्छे से maintain रखेगा color को भी अच्छे से balance करेगा dynamic range में भी बढ़िया होगा low light में भी ठिक ठाक perform करेगा cool मिला करके देखिएगा तो phone camera में based होगा अगर इसमें ultra wide camera मिलता तो ये phone camera में और ज़्यादा बढ़िया होता वहीं इस phone के battery का बात करें तो ये phone पच-पन-सो एमेज के battery के साथ आएगा जहां 80W के fast charge का support भी मिलेगा तो phone battery में based होगा आज के time में जितना fast charge के support का need होता है उससे ज़्यादा ही इसमें मिलेगा और battery भी ज़्यादा ही रहेगा क्योंकि generally 5000 mAh का ही battery मिलता है लेकिन इसमें 500 mAh का battery मिलने वाला है और ये phone dual studio speaker के साथ हाएगा तो phone multimedia experience में भी top class का होगा और ये phone 5G के connectivity के साथ हाएगा और इंडिया में जो भी popular band होगा वो सारे band का support मिलने वाला है और ये phone 5G connectivity में based होगा 5G network पे speed भी बहुत अच्छा मिलेगा वहीं इस phone के processor का बात करें तो ये phone snapdragon 6GN1 processor साथ हाएगा जो की phone anonymity fabrication पे बना है तो battery efficient भी है और इसका anti-2 score 5 lakh से ज़्यादा रहेगा phone performance में ठीक ठाक होगा normal type का gaming इस phone में करेंगे तो gaming आप अच्छे से कर पाएंगे normal type के gaming में phone बहुत अच्छा होगा heavy gaming में आपको दिक्कत हो सकता है वैसे ये phone एक normal user के लिए ज़्यादा बढ़िया होगा processor के मामले में ये phone थोड़ा सा down ही रहेगा अगर थोड़ा और अच्छा processor इसमें मिलता तो ये phone processor में भी based होता वहीं इस phone के storage और RAM टाइप का बात करें तो ये phone LPDDR4X RAM और UFS 2.2 storage type के साथ आएगा और जब आप इस phone में कोई भी app को open करेंगे close करेंगे या कोई बरे file को एक जगर से दुसरे जगा move करेंगे या कोई app को background में run कराएंगे या एक app से दुसरे app पे switch करेंगे तो ये सब चीज़े ठीक ठाक से हो जाएगा storage और M type में phone ठीक ठाक होने वाला है और ये phone out of the box Android 14 के साथ आएगा और इसमें minimum 3 साल का major update और 4 साल का security update मिलेगा तो ये phone Android 17 तक जाने वाला है दोस्तों यही साब पूरा details था ये OnePlus Nord C4 Lite 5G से related जो कि इस वीडियो में आपको बताएगा है ये सब details से देखे साफ clear है कि phone processor को छोड़ करके बाकि सारे चीज़ों में अच्छा होगा अगर इसमें ultra wide camera मिलता तो ये phone camera में और ज़्यादा बढ़िया होता वहीं इस phone के price का बात करें तो दोस्तों leaks में बताया जारा कि इसका price Indian market में 20,000 के आसपास रहेगा ये launch price होगा और card discount के बाद ये phone 17,999 रुपया मिल सकता है यनि कि ये phone 18,000 में आपको मिलने वाला है card discount के बाद और इस phone को लेकि आप serious हैं तो minimum 17,000 या फिर 18,000 का target आप लेके ही चलिए वहीं इस phone के India launch का बात करें तो दोस्तों ये phone Indian market में 24 जून को launch होने वाला ये officially confirm हो गिया है पहले इसका launch date कुछ ओर आया था लेकिन अभी जो latest update आया है officially उसमें बताएगा कि 24 जून को ये phone Indian market में launch हो जाएगा वैसे दोस्तों इस वीडियो में इतना ही जो भी update आया था OnePlus Nord C for light 5G से related वो सारा details आपको बता दिये